दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे इम्पोर्टेंट मैटर पर डिस्कस करना चाहता हूँ कि आजकल कुछ यूट्यूबर अपनी वीडियो में कॉइन्स के प्राइस बहुत कम बता रहे हैं, जो कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। इन लोगों की सेटिंग होती है, एग्जीबिशन में अपने डीलर बिठाते हैं, वहाँ पर आप लोगों को बोल रहे हैं इस सिक्के के वैल्यू कम चल रही है, बेच दो। आप बेचने तो एग्जीबिशन में ही जाओगे ना, वहाँ इनकी सेटिंग होती है, rare coin आपसे ले लेंगे, ये चीज़ समझिए। अभी आपको बोल रहे हैं इसलिए बोल रहे हैं, दिल्ली एग्जीबिशन लगने वाली है, आप अलर्ट हो जाएं। बिल्कुल अपना कोई भी rare coin सेल ना करें, ये आपसे कम दामों में ले लेंगे। जब इनके पास माल आ जाएगा तब ये आपको बोलेंगे ये rare coin है। इसलिए आप ऐसे यूट्यूबरों से बचिए जो आपको गलत जानकारी दे रहे हैं। यूट्यूबर का नाम है नॉमिनीस पेज, इस इंसान से बचिए। इसके चैनल का नाम है, आपको मेरे स्क्रीन पर दिख रहा होगा, इसको अभी अनसब्सक्राइब करें। कोलकाता का है ये, बहुत बड़ा फ्रॉड है, आपको बहुत गलत जानकारी दे रहा है, भविष्य में आपका नुकसान इस इंसान की वजह से होगा। मैं लिख कर देने के लिए तैयार हूं कि इसकी वीडियो बिल्कुल ना देखें, आपका माइंड वॉश कर रहा है, बिना प्रूफ के वीडियो बना रहा है, कुछ भी बोले जा रहा है अपने चैनल पर, कोई लॉजिक नहीं है, उसका क्या मतलब निकलता है इसको ये भी नहीं पता। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे YouTube channel coin old is gold में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से एक बात कहना चाहता हूं, आपके पास पुराने सिक्के या नोट हैं, आपको उसके बारे में कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पाँच रुपये के ऐसे सिक्के के बारे में जो कि आज के समय में पाँच रुपये के सबसे कीमती सिक्कों में गिना जाता है। ये सिक्का golden jubilee of 1965 operation theme पर जारी किया गया था। तो दोस्तों, इन सिक्कों को जारी किया गया था 2015 में और ये सिक्का पाँच रुपये के तीन सबसे रेयर सिक्कों में से एक सिक्का है। तो क्यों इस सिक्के को रेयर माना जाता है और क्या है आज के समय में इस सिक्के की कीमत, इन सभी बातों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों, इन पाँच रुपये के सिक्कों को सबसे पहले जारी किया गया था 2015 में और इनमें जो सबसे पहले सिक्के थे जिनको हम फर्स्ट स्ट्राइक कहते हैं, वो सिक्के बाद के सिक्कों से काफ़ी अलग थे। तो उस टॉपिक पर जाने से पहले हम इन सिक्कों की आपको बेसिक जानकारी दे देता हूँ। तो दोस्तों, इन सिक्कों को जारी किया गया था 1965 में हुए भारत और पाकिस्तान के युद्ध की याद में, जिसने 2015 में अपने 50 वर्ष पूरे किए थे। तो इस गोल्डन जुबली के अवसर पर जारी हुए थे ऐसे पाँच रुपये के और पचास रुपये के सिक्के, जिनमें से पचास रुपये के सिक्के प्रूफ और यूएनसी सेट में जारी हुए थे, लेकिन वहीं ऐसे पाँच रुपये के सिक्के को कॉमन सर्कुलेशन में भी जारी किया गया था।
तो दोस्तों इसकी एक तरफ देखें, यहाँ पर 1965 स्मारक अभियान का स्वर्ण जयंती वर्ष लिखा गया है। साथ ही इसके नीचे वीरता और बलिदान और उसके आगे है वेलर एंड सैक्रिफाइसेस। वहीं नीचे की तरफ अंग्रेजी में 1965 गोल्डन जुबली ऑपरेशन लिखा हुआ है और बीच में देखें यहाँ पर अमर जवान स्मारक का चित्र बना हुआ है। साथ ही इसके नीचे 2015 जो इसका मिंटेज ईयर लिखा गया है और सबसे नीचे इसका मिंट मार्क है। वहीं इसके पीछे की तरफ देखें, यहाँ बना हुआ है बीच में अशोक स्तंभ का चित्र सत्यमेव जयते के साथ और नीचे है रुपए पाँच और इसकी दोनों तरफ भारत और इंडिया लिखा गया है। तो दोस्तों इन सिक्कों का वजन है छः ग्राम। इन सिक्कों को बनाया गया था निकल ब्रास में और इन सिक्कों को सिर्फ मुंबई मिंट से ही जारी किया गया था। तो इनमें कॉमन सर्कुलेशन के सिक्कों में भी दो तरह की वैरायटी आती है, जिसमें पहली है फर्स्ट स्ट्राइक, दूसरी है सेकंड स्ट्राइक। तो इनमें जो rare coin है वो है फर्स्ट स्ट्राइक के सिक्के। तो बात कर लेते हैं इन दोनों सिक्कों के अंतर की। ये सिक्का जो ज़्यादा शाइन कर रहा है ये सिक्का है फर्स्ट स्ट्राइक का। वहीं दूसरा सिक्का जिसमें कम शाइनिंग है ये है सेकंड स्ट्राइक का सिक्का। और इनमें सबसे बड़ा डिफरेंस तो इनकी शाइनिंग में ही है। इनमें फर्स्ट स्ट्राइक के सिक्कों की शाइनिंग प्रूफ के सिक्कों जैसी थी, सेकंड स्ट्राइक के सिक्कों की फिनिशिंग नॉर्मल ही थी। और दोस्तों इनमें जो अगला अंतर है वो है इनका डेट और मिंट मार्क का। तो दोस्तों फर्स्ट स्ट्राइक के सिक्कों में ईयर और इसका मिंट मार्क काफ़ी छोटा लिखा गया था, जबकि वहीं सेकंड स्ट्राइक के सिक्कों में ये काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये तो इन हो गए इन सिक्कों के अंतर की बात। तो चलिए अब जान लेते हैं दोनों सिक्कों की कीमत के बारे में। तो इनमें जो फर्स्ट स्ट्राइक के सिक्के हैं उन सिक्कों की आज के समय में कीमत है यूएनसी कंडीशन में कीमत है पचपन सौ रुपये से छः हज़ार रुपये। जबकि वहीं बात करें ऐसे सेकंड स्ट्राइक के सिक्कों की, तो ये सिक्के ज़्यादा रेयर तो नहीं है, लेकिन ये सिक्के आपको दिला सकते हैं यूएनसी कंडीशन में पंद्रह रुपये से बीस रुपये तक। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं आपके लिए रोज़ ऐसी नॉलेजेबल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।